हेलो दोस्तों, आज का जो Sharjah100 league का जो कोलाथा chocolate versus Karwan cricket club के बीच में जो मैच होने वाला है दोस्तों, उसके बारे में हम यहाँ पे रिव्यू करने वाले हैं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको ए टू जेड प्लेयर्स का रिकॉर्ड यहाँ पे कवर करवाने वाला हूँ। इनके अलावा दोस्तों कुछ एक्स्ट्रा प्लेयर्स का रिकॉर्ड भी रहने वाला है, वो भी आपको बताऊंगा। हेड टू हेड मैच का रिकॉर्ड भी आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। और दोस्तों अगर इस यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बाकी दोस्तों इस मैच की कोई भी अपडेट रही या फिर कोई भी न्यू प्लेयर आया उसका रिकॉर्ड दोस्तों मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट करवा दूंगा। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए दोस्तों इस मैच के बारे में बात कर लेते हैं। इस मैच की ड्रीम11 टीम बनाने से पहले इनके जो रिकॉर्ड रहे हैं पहले हम वो कवर कर लेते हैं, उसके बाद में ड्रीम11 की टीम क्रिएट करने वाले हैं। इस वेन्यू के बारे में बात करें दोस्तों, शारजा क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर ये मैच होने वाला है। लास्ट दस मैच का अगर रिकॉर्ड देखें, पहले बैटिंग करने वाली टीम का एवरेज स्कोर एक सौ बत्तीस रन अभी तक रहा है, चेज करने वाली टीम का एक सौ अट्ठाईस रन रहा है। पहले बैटिंग करने वाली टीम ने दोस्तों चार मैच विन किए, चेज करने वाली टीम ने छः मैचेज विन किए हुए हैं। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखें तो एक मैच इन दोनों टीमों के बीच में हुआ है, वो मैच दोस्तों कोलाथा चॉकलेट्स ने विन किया था। कोलाथा चॉकलेट्स का एवरेज स्कोर एक सौ छब्बीस रन रहा है, वहीं पर कारवान क्रिकेट क्लब का एवरेज स्कोर है एक सौ तेईस रन रहा है। लेकिन दोस्तों इस मैच के अंदर जो स्क्वाड रहने वाली कारवान क्रिकेट क्लब की वो भी अच्छी रहने वाली, तो दोनों मैच दोनों टीमों के बीच में दोस्तों अच्छा मैच आपको देखने को मिलने वाला है। कोलाथा चॉकलेट दोस्तों लास्ट पाँच में से चार मैच इन्होंने विन किए हुए हैं। लास्ट मैच की अगर बैटिंग लाइनअप देखें, जनाका चतुरंगा दोस्तों ये ओपनिंग करेंगे। रिसेंटली दोस्तों अगर बत्तीस रन की पारी लास्ट मैच के अंदर खेली थी, उसके अलावा दोस्तों इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं रहा है। मात्र दोस्तों रिसेंटली अगर बात करें तो कारवान क्रिकेट क्लब के पास में भी दोस्तों अच्छी बॉलिंग रहने वाली, तो हो सकता है इस मैच के अंदर थोड़े से फ्लॉप हो सकते हैं, बाकी रिस्की ये रहने वाले हैं। लास्ट मैच के अंदर विष्णु रमेश को दोस्तों मैंने पिक जरूर कराया था, लेकिन दोस्तों ये फ्लॉप रहे थे, डक पर आउट हो गए थे। लेकिन दोस्तों रिकॉर्ड इनका अच्छा रहा है, तैंतीस मैचेस के अंदर ग्यारह सौ सोलह रन इनके नाम रहे, तकरीबन पैंतीस की एवरेज रहती है। लास्ट पाँच इनिंग्स के अंदर एक फिफ्टी भी लगाई हुई है, दो थर्टी प्लस की इनिंग्स भी इन्होंने खेली हुई है। जिनिस सादी दोस्तों ये नंबर तीन के ऊपर खेले थे, दो सौ उनचालीस मैचेस के अंदर उनचास सौ चौहत्तर रन, दो सौ सत्तर विकेट इनके नाम रहे हैं। लास्ट अगर पाँच इनिंग्स का रिकॉर्ड देखें तो अड़सठ रन की एक अच्छी पारी इन्होंने खेली थी। उसके अलावा दोस्तों लास्ट मैच के अंदर चौबीस रन भी बनाए थे। बाकी दोस्तों कभी कभार बॉलिंग भी कर लेते हैं, लेकिन इस सीरीज के अंदर इन्होंने बॉलिंग नहीं की है। जुनैद शामसुद्दीन इनको प्रमोट किया गया है दोस्तों लास्ट मैच के नंबर चार के ऊपर। साथ में दोस्तों ये बॉलिंग भी करके देने वाले हैं। बारह रन बनाए थे दोस्तों, तीन विकेट निकाले गए थे, पूरी की पूरी बीस बॉलें भी करने वाले। लक्ष्मण श्री कुमार दोस्तों बाईस मैच के अंदर छः सौ अठानवे रन, चौदह विकेट इनके नाम रहे, फोर्टी नाइन की एवरेज रहती। लास्ट मैच के अंदर नंबर पाँच के ऊपर खेले थे, वहाँ पर भी दोस्तों चौंतीस रन की पारी इन्होंने खेली थी। हालांकि दोस्तों रिसेंटली ये बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, लेकिन कभी कभार पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं। अखिल के दास तो दोस्तों पार्ट टाइम ये इनके ऑलराउंडर रहने वाले दोस्तों, तो साथ में रिसेंटली अगर रिकॉर्ड देखें तो बॉलिंग भी साथ में कर रहे हैं। लास्ट मैच में दो विकेट भी निकाल गए थे। साथ में दोस्तों बैटिंग के अंदर नंबर पाँच के ऊपर में इनको प्रमोट किया गया था, चौदह रन की पारी भी इन्होंने खेली थी। बाकी दोस्तों रिकॉर्ड इनका शानदार रहा है, लेकिन लास्ट दो मैच के अंदर ही इनसे बॉलिंग करवाई गई है। हो सकता है इस मैच के अंदर बॉलिंग करवाया ना करें, थोड़ा सा श्योर यहाँ पे नहीं रहने वाला।
मजहर हुसैन दोस्तों रिसेंटली ये बहुत अच्छी फॉर्म में चल रही है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों साइड से। लास्ट मैच में चौवालीस रन बनाए थे, सेकंड लास्ट मैच के अंदर तैंतीस रन की पारी खेली थी। उसके अलावा तो रिसेंटली लास्ट चार चारों मैच के अंदर दो दो विकेट मिनिमम इनके नाम रहे हैं। थर्ड लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट भी निकाले थे। श्याम रमेश दोस्तों लास्ट मैच के अंदर पूरी बॉलिंग नहीं की थी, लेकिन दोस्तों इस मैच के अंदर सामने स्ट्रॉन्ग स्क्वाड रहने वाली, तो इनकी बीस बॉलें भी इस मैच के अंदर आपको देखने को मिलने वाली है और विकेट भी निकालने वाला दोस्तों अच्छी ऑप्शन रहने वाली है। बाकी ये बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं। एस अनुद्दीन दोस्तों इसकी भी बॉलिंग लास्ट मैच के अंदर नहीं आई थी। एक सौ सत्तावन मैच के अंदर एक सौ बाईस विकेट इनके नाम रहे। सेकंड लास्ट मैच के अंदर दो विकेट इन्होंने निकाले थे। कृष्णन पॉल स्पिनर रहने वाले हैं, उनचालीस मैच के अंदर सैंतालीस विकेट इनके नाम रहे। लास्ट मैच के अंदर एक विकेट ये निकाल गए थे। जी गोपाल कृष्णन की बात करें दोस्तों ये इनके विकेट टेकर बॉलर रहेंगे, स्पिनर्स को इस ग्राउंड के ऊपर मदद मिलती है। और दोस्तों लास्ट मैच के अंदर एक विकेट रहा था, उसके बाद लास्ट सेकंड और थर्ड लास्ट मैच के अंदर दो दो विकेट इनके नाम रहे थे। इनके अलावा तो कुछ एक्स्ट्रा प्लेयर्स का अगर रिकॉर्ड देखें तो दोस्तों मैंने सभी प्लेयर्स का रिकॉर्ड यहाँ पर अपडेट कर दिया है। मनप्रीत सिंह विकेट टेकर बॉलर रहेंगे, अगर खेलेंगे तो पूरी बीस बॉलिंग करने वाले हैं। रणजीत मानी अगर खेलेंगे तो ओपनिंग करेंगे, साथ में बॉलिंग भी करने वाले हैं। मोहम्मद जिशान दोस्तों ये पूरी की पूरी बीस बॉलिंग करने वाले हैं। हरी प्रशांत नंबर तीन या चार के ऊपर खेलेंगे। यू सामल अगर खेलते हैं तो ओपनिंग करेंगे, बॉलिंग रिसेंटली नहीं कर रहे हैं। साकिर हाइड्रो अगर खेलते हैं तो ये ओपनिंग करेंगे। विभोर साई दोस्तों मिडल ऑर्डर्स के प्लेयर रहने वाले हैं। यहाँ पे दोस्तों अगर कारवान क्रिकेट क्लब की बात करें तो ये भी अच्छी स्क्वाड रहने वाले हैं। रिसेंटली दोस्तों लास्ट पाँच मैच का अगर रिकॉर्ड देखें तो तीन मैच इन्होंने विन किए हुए हैं, छठा जो मैच रहा था वो ये हार गए थे। लास्ट मैच की प्लेइंग इलेवन देखें, अरशद खान दोस्तों ये अटैकिंग प्लेयर रहने वाले हैं। लास्ट मैच के अंदर मात्र छः बॉलें खेली थी, बीस रन का स्कोर इन्होंने किया था। इकतीस की एवरेज रहती है दोस्तों, सोलह की स्ट्राइक रेट, इकतालीस फिफ्टी और चौदह सेंचुरी लगा चुके हैं। कमर अमान दोस्तों ऑलराउंडर रहेंगे, एक या दो ओवर भी आपको करके देने वाले हैं। साथ में दोस्तों बैटिंग के अंदर ओपनिंग करने वाले हैं, तो अच्छी ऑप्शन है दोस्तों। गारंटी टीम के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन का प्रोडक्ट ये रहने वाला है। एक आधा ओवर ये हर मैच के अंदर रिसेंटली कर रहे हैं। दो सौ तिरपन मैच के अंदर एक सौ निन्यानवे विकेट, सात हज़ार से ऊपर रन इनके नाम रहे हैं। उनचालीस फिफ्टी और आठ सेंचुरी लगा चुके हैं। सलमान खान लास्ट मैच के अंदर अच्छी बैटिंग उन्होंने की थी। उसके अलावा दोस्तों रिसेंटली अगर दो इनिंग्स और देखें तो चौंतीस और पैंतीस रन की दो इनिंग्स भी और भी इन्होंने खेली हुई है, जो कि दोस्तों ICC academy Arabian T twenty league के अंदर इन्होंने खेली थी। इकसठ मैच के अंदर दो हज़ार इकतालीस रन इनके नाम रहे, अड़तीस की एवरेज रहती है, एक सौ चौवालीस की स्ट्राइक रेट, तेरह फिफ्टी और दो सेंचुरी लगा चुके हैं। मोहम्मद नादिम दोस्तों ये कैप्टन वाइस कैप्टन का प्रोडक्ट रहेगा, हालांकि ये ओपनिंग करता है लेकिन दोस्तों नंबर चार के ऊपर भी अच्छी बैटिंग ये कर लेता है, साथ में दोस्तों आपको बॉलिंग भी करके देने वाला है। लास्ट मैच के अंदर उन्नीस रन बनाए थे, दो विकेट भी इन्होंने निकाले थे। सेकंड लास्ट मैच के अंदर पच्चीस रन बनाए थे, एक विकेट इनके नाम रहा था। अच्छी यहाँ पे दोस्तों नंबर पाँच की बात करें अमीर हमजा रहने वाले हैं। सताईस मैच के अंदर सात सौ सोलह रन, बारह विकेट इनके नाम रहे हैं। रिसेंटली दोस्तों बैटिंग साइड से थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन इनके पास रहने वाला है। टॉप ऑर्डर के अंदर बैटिंग भी कर रहे हैं दोस्तों। पहले ये स्टार्टिंग के अंदर नंबर छः सात के ऊपर खेलते थे, लेकिन लास्ट मैच के अंदर नंबर पाँच के ऊपर आए थे। सेकंड और थर्ड लास्ट मैच के अंदर नंबर चार चार के ऊपर ये खेले थे। अच्छी बैटिंग कर रहे हैं रिसेंटली दोस्तों, बॉलिंग ये नहीं करने वाले। तारिक महमूद की बात करें दोस्तों ये भी अच्छी ऑप्शन रहेगी, ऑलराउंडर रहने वाला दोस्तों। बैटिंग साइड से थोड़ा सा रिसेंटली अगर देखें तो रिकॉर्ड थोड़ा सा बेटर रहा है, लेकिन दोस्तों बॉलिंग साइड से वीक रहे हैं। लास्ट चार मैचेस के अंदर एक ही विकेट निकाल पाए हैं। वकास अली जो जुट एक सौ बयालीस मैच के अंदर दो हज़ार तीन सौ छियालीस रन, एक सौ चार विकेट इनके नाम रहे। लास्ट मैच के अंदर कोई विकेट इनके हाथे नहीं लगा था। बिलाल चीमा 159 मैच के अंदर उनसठ सौ चार रन इनके नाम रहे हैं। दोस्तों बहुत ज़्यादा लो ऑर्डर के अंदर खेल रहे हैं। अगर विकेट कीपिंग की आपको दूसरी कोई भी ऑप्शन मिलती है तो आप उसको पिक कर लीजिएगा, इनको ड्रॉप यहाँ पे कर सकते हैं। सलमान सलीम इकतीस मैच के अंदर छब्बीस विकेट इनके नाम रहे। लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला था। जाहिद अली दोस्तों रिसेंटली अच्छी फॉर्म इनकी रही है। एक सौ तिहत्तर मैच के अंदर दोस्तों इक्कीस विकेट इनके नाम रहे हैं। लास्ट दो इनिंग्स के अंदर पाँच विकेट निकाल चुके हैं। बाबर इकबाल की बात करें दोस्तों इनके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता क्योंकि ये कभी बॉलिंग करते हैं कभी बॉलिंग नहीं करते हैं। लास्ट मैच के अंदर दस बॉलिंग की थी, कोई विकेट इनके हाथ नहीं लगा था। उससे पहले चार मैच के अंदर इन्होंने बॉलिंग ही नहीं की थी। एक्स्ट्रा प्लेयर्स का रिकॉर्ड भी यहाँ पे अपडेट कर दिया है दोस्तों। अगर इनमें से कोई खेलता है तो अरीज खान ओपनिंग करेंगे, साथ में आपको बॉलिंग करके देने वाले हैं। शेफ गोरी की बात करें आपको पूरी की पूरी बीस बॉलिंग करके देने वाले हैं। नादिर हुसैन दोस्तों इनका कोई भरोसा नहीं है कि बैटिंग या फिर बॉलिंग ये कहाँ पर करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों कभी इनको विकेट कीपिंग ऑप्शन के अंदर डाल दिया जाता है, कभी इनको बॉलर्स के अंदर, कभी इनको ऑलराउंडर्स के अंदर। रिसेंटली बॉलिंग नहीं कर रहे हैं। वकास अली की बात करें नंबर पाँच या छः के ऊपर खेलेंगे। रिसेंटली दोस्तों फ्लॉप चल रहे हैं। लास्ट तीनों इनिंग्स के अंदर सत्रह रन इनका हाईएस्ट स्कोर रहा है, एक फिफ्टी इन्होंने जरूर लगाई थी। रौनक पानोली अगर खेलते तो आप इनको रख सकते हैं। दाऊद इजाद ओपनिंग करने वाले हैं, अगर खेलते तो आप इनको भी पिक कर सकते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पे dream11 team के अंदर देखें तो बिलाल चीमा को फिलहाल यहाँ पे पिक करना पड़ रहा है। इनके अलावा दोस्तों एक्स्ट्रा प्लेयर्स के अंदर दोस्तों अच्छी ऑप्शन रहने वाली है अगर खेलते हैं तो। फुरकान खलील ओपनिंग करेंगे, साकुर हाइड्रू दोस्तों ये भी ओपनिंग करेंगे, हरी प्रशांत नंबर तीन या चार के ऊपर खेलेंगे, बिलाल चीमा नंबर सात या आठ के ऊपर खेलने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे बैड ऑप्शन रहेगी। अगर दूसरे प्लेयर्स दूसरी जो प्लेयर्स की ऑप्शन रहेगी, अगर उनमें से कोई भी प्लेयर खेलता है तो आप उनको ही पिक कीजिएगा। बिलाल चीमा यहाँ पे रिस्की रहने वाले हैं। बैटिंग डिपार्टमेंट की बात करें दोस्तों लक्ष्मण श्री कुमार नंबर तीन चार के ऊपर खेलेंगे। रिसेंट दोस्तों फॉर्म भी अच्छी रही है, लास्ट मैच के अंदर भी तीस पैंतीस रन की पारी इन्होंने खेली थी। अंसर खान दोस्तों ओपनिंग करेंगे, लास्ट मैच के अंदर मात्र छः बॉल खेली थी, बीस रन का स्कोर इन्होंने किया था। अखिल दास दोस्तों नंबर पाँच के ऊपर इनको प्रमोट किया जा रहा है, साथ में बॉलिंग भी कर रहे हैं, थोड़ा सा बेटर ऑप्शन यहाँ पे रहने वाला है। इनके अलावा दोस्तों एक्स्ट्रा प्लेयर्स का अगर रिकॉर्ड के हिसाब से देखें तो दोस्तों आप यहाँ पे सलमान खान को आप यहाँ पे रख सकते हैं, जय शाह जी को दोस्तों ट्राई किया जा सकता है, जना का तरुंगा दोस्तों रिस्की यहाँ पे बन सकते हैं, अगर आप इनको ट्राई करना चाहें तो आप इनको भी रख सकते हैं। शाहरुख खान नंबर तीन के, सलमान खान नंबर तीन के ऊपर खेलेंगे, जय शाहजी ओपनिंग या फिर वन डाउन के ऊपर आने वाले हैं, जना का तुरुंगा ओपनिंग करने वाले हैं। दोस्तों इनको भी आप अपनी टीम के अंदर ट्राई कर सकते हैं। बाकी दोस्तों दोनों साइड से बॉलिंग अच्छी रहने वाली है, तो बॉलर्स को थोड़ा सा इंपॉर्टेंस देना इस मैच के अंदर थोड़ा सा बेटर रहने वाला है। रंजित मानी दोस्तों अगर खेलेंगे तो ओपनिंग करेंगे, आप इनको रख सकते हैं। गोपाल कृष्ण दोस्तों पूरी बीस बॉलें करने वाले हैं, रिसेंटली अच्छी फॉर्म इनकी रही है, सेकंड और थर्ड लास्ट मैच के अंदर दो दो विकेट भी इन्होंने निकाले हुए हैं। तारिक महमूद दोस्तों बैटिंग और बॉलिंग दोनों करने वाले हैं, लेकिन लास्ट पाँच मैच के अंदर एक ही विकेट निकाल पाए, बैटिंग जरूर अच्छी ये कर रहे हैं। जुनैद शमसुद्दीन को लास्ट मैच के अंदर चार नंबर पे प्रमोट किया गया था, तीन विकेट निकाल गए थे दोस्तों। साथ में बैटिंग के अंदर अगर चार नंबर के ऊपर दोबारा आते हैं तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इनको ट्राई कर सकते हैं। कमर अवान दोस्तों ओपनिंग करने वाले हैं, अच्छी ऑप्शन है दोस्तों, एक आधा ओवर भी आपको ये करके दे सकते हैं, सॉरी दस या पाँच या दस बॉलें भी आपको डाल के दे सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों मलिक नदीम ये अच्छी ऑप्शन रहेगी, नंबर चार के ऊपर खेलेंगे, साथ में बॉलिंग भी करके देने वाले हैं। रिसेंट दोस्तों दोनों मैचेस के अंदर अच्छी परफॉर्मेंस इनकी रही है, साथ में दोस्तों बीस बॉलें भी कर रहे हैं। मजहर हुसैन दोस्तों जो रिसेंटली इनकी हॉट फॉर्म रही है, हर मैच के अंदर मिनिमम दो विकेट इनके नाम रहे लास्ट चार इनिंग्स के अंदर। साथ में दोस्तों लास्ट मैच के अंदर चौवालीस रन भी बनाए थे, सेकंड लास्ट मैच के अंदर तैंतीस रन की पारी भी इन्होंने खेली थी। हो सकता है दोस्तों इनकी बैटिंग देखते हुए हो सकता है इनको प्रमोट भी किया जा सकता है, क्योंकि अटैकिंग प्लेयर रहने वाले हैं। बॉलिंग डिपार्टमेंट से दोस्तों एक ही बॉलर्स को यहाँ पे पिक किया, जाहिद अली। अगर दोस्तों आप यहाँ पे श्याम रमेश को पिक करना चाहें तो आप यहाँ पे दोस्तों तारिक महमूद को ड्रॉप करके श्याम रमेश को यहाँ पे पिक कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इस मैच के अंदर थोड़ी सी दोनों साइड से बैटिंग अच्छी रहने वाली है। तो श्याम रमेश की दोस्तों बीस बॉलें आपको इस मैच के अंदर देखने को मिल सकती है। लास्ट मैच के अंदर दस ही बॉलें इनकी हुई थी। इनके अलावा दोस्तों आप यहाँ पे मनप्रीत सिंह अगर खेलते तो आप इनको रख सकते हैं, क्योंकि विकेट टेकर बॉलर रहेंगे, पूरी बीस बॉलें करने वाले हैं। साथ में दोस्तों बाद बादर इकबाल, बाबर इकबाल दोस्तों रहने वाले दोस्तों, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा रिस्क रहने वाला है, कभी बॉलिंग करते हैं कभी बॉलिंग नहीं करते हैं। लास्ट पाँच मैच के अंदर से लास्ट मैच के अंदर ही बॉलिंग की है, लास्ट मैच को हटाने के बाद में जो चार मैच बचे उनके अंदर बॉलिंग ही इन्होंने नहीं की थी। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अगर देखें दोस्तों मैंने यहाँ पे कैप्टन के लिए मलिक नदीम को चुना हुआ है, क्योंकि दोस्तों नंबर चार के ऊपर खेलेंगे, साथ में बॉलिंग भी करने वाले हैं। मजहर हुसैन दोस्तों रिसेंटली हॉट फॉर्मिंग चल रही है, मिनिमम दो विकेट इनके नाम रहे लास्ट चार इनिंग्स के अंदर। साथ में दोस्तों तकरीबन लास्ट मैच के अंदर लास्ट मैच में चौवालीस, सेकंड लास्ट मैच के अंदर तैंतीस रन की पारी भी इन्होंने खेली हुई है। इनके अलावा दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आप यहाँ पे जुनैद शमसुद्दीन को रख सकते हैं, जी गोपाल कृष्णन को भी ट्राई किया जा सकता है, ये भी अच्छी ऑप्शन रहेगी। और ग्रैंड लीग टीम के अंदर दोस्तों जाहिद अली भी अच्छी ऑप्शन रहने वाली है, इनको भी आप अपनी टीम के अंदर ट्राई कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इनके अलावा अगर कोई भी अपडेट रहता है या फिर कोई भी न्यू प्लेयर आया उसका रिकॉर्ड मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट है करवा दूंगा। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।